हर्यान में इस बार बीजेपी और कॉंग्रेस के बिस कांटे की चक्कर है क्या बीजेपी हर्यान में हेट्रिक लगा पाएगी आप कॉंग्रेस बीजेपी का विजायरत रोक पाएगी क्या माहुल हर्यान में इस वक्त लग रहा है बात करने के लिए बीजेपी के वरिश निता कुल्दी पिश्णुई साहब हमारे साथ मुजदा सर इमानदारी से बताना इस बार क्या आप लोग हेट्रिक लगा पाएंगे लड़ाई कितनी मुश्किल है कॉंगर्स कितना कड़ा मुकाबला आप लोगों को दे रही है एपने सचाई की बासी सचाई की बासी मिमुश्किण किया करता ह mitigation कि लोगों का मन अभी भी कॉंगर्स के बरिष्टink सरकार से दूर नहीं हुआ है लोगों उस वाँ कि सरकार को हम याद राते तो लोगों को गुस्सा आ जाता है कि वे दस साल जो कॉंग्रस की सरकार परदेश में रही और देश में रही इन्हों ने कितने घोटाले कितने ब्रश्टा जार किये और ऐसी सरकार को आप दुवारा लेकर आना चाहते हैं इसमें पैसे दे के काम होते हूं जिसमें पैसे दे के रोदगार मिलते हूं जिसमें कोई अमन चैन शान्दी कमसे के हमारी थोड़माई तो है यहां तो मैं दावे से कहता हूं कि हमारी हैट्रिक होगी और हर हालत में होगी अब हैट्रिक की बात कर रहे लेकिंद इस तरीके से टिकट आवंटन हुआ काफी सीटों पर विरोध देखनों की मिला उसका कितना नुक देखा है और जहां तक विरोध की बात चुनाव लड़नेवार आदमी के वरकर सारे को प्रैसर डालता है तो चुनाव तो आदमी ड़ता ही और कॉंग्रस के इंदरी वरोध हो रहे सब पार्टी वरोध हो रहे हैं आप बीजेपी के वरिश नेता है आपको क्या लगता है कि किन किन मुद्वों को बीच में लोगों के बीच जाना जी ताकि जो मैंडिट है आप लोगों के पक्ष में आई सबसे बड़ा कि हमने भारती अंता पार्टी की दस साल की सरकार में एक भी बरस्टा चार का रोब कभी परधान मंत्री जी या मुक्ख्य मंत्री जी जी बड़े नेता के उपर नहीं लगा प्रियों का मुद्दा बड़ा मुद्दा रहेगा रोजगार अनिप्लाइमेंट तो इंटरनेशनल इस्यू है अमेरिका तक भी तक लोग बेरोजगार बने हुए लेकिन हमारी हमने फिर भी एक रिकॉर्ड रोजगार परदेश के अंदर दिया है आने वाले समय में डीज़ेपी में दिख रही है ऐसा बीड़ा बीजेपी में कोई फ्च्र नहीं कॉछ लोगों ने गांधी परिवार को घेरा हुआ है उनीं सब्सक्राइब का नोगों की सलवाई हुए सब्सक्राइब करके रिखे ह Glasफ महिसले के हैं हिसार देख गिज्बारिब को उसक्राइब सेब में है इस एस पूरी परेंट का इस बर हिसार में कैसा पर्दर्षम में ट्रकाइब का अगर तो साथ लगती जीले हैं फत्याबाद सिर्शा यहां पर कैसा प्रदेशन रह सकता है भी जेपी का देखें बहुत बढ़िए प्रदेश मेरी इतने भी लोग कारे करते हैं पूरे प्रदेश के अंदर ना क्यों इसार पतेबाद पूरे प्रदेश में तभी कि हमने ब सरकार बनाने में जोगदान देए इस बैल्ट की अगर कई सीटों की बात करें आदम पूर तो आपके बिल्कुल पैत्रिक्स की सीट होगी नलवा फत्याबाद हिसार इन कई सीटों की जिम्मेदारी हांसी की काफी हद तक आपके कंदों पर हैं कहां कहां पर पर परचार करे होंगे क्या यह सीटें सेफ रही आप लोगों के लिए बिल्कुल बहुत बढ़िया केंडेट्स हैं और हराल में सीटों मैंने कहा कि परदेश में लगबग 23-27 सीटों के बीच मैंने शॉट लिस्ट की है जहां मैं जाओंगा यहां मैं समझता हूं कि मैं बहुत मजबूत य परदेश में चुनाव परचार करेंगे अगर आदंपूर की बात कर लेते भव्या का चुनाव कैसे चदर रहे हैं जीत होगी मेरा आज दावाई रिकॉर्डिंग भी आप रखेगा बाइलेक्शन से कहीं ज्यादा मतों से भव्या आदंपूर से जीतेगा नलवा और फत्य हम फत्य बाद भी जीतेंगे थार के अंदर अब इस तरीके से बड़े दिनों से इंजार करते हैं आपके वरकर कि बिश्नुजाब को कुछ बड़ी जिममन दरी जाएगी इस बार भी आप इस तरीके से डायरेक्ट-इंडाक्य मैसिज समर्थकों में देते हैं कि बड़ी ज जिम्मेदारी हो सकती है समर्थकों के लिए क्या कहेंगे देखिए बीजेपी ने मान समान दे रही कोई दोराईने कुछ उमीदें लोगों को लोकसबा औराजी सबा की थी वह बादें तर पार्टी को कोई कारण रहा होगा नहीं दी इसका निसंदे गुस्ता मेरे कारे दाल नहीं देखिए बीजेपी और पाईगी हरीयाना में बड़ी जिम्यदारी रहने वाल है तकरीब पर देखिए पर दरजन सीटों पर कुल्दी पिशनोई चुनाव परचार करते ही निज़ आएंगे कैमरामेन जसी के साथ अनिल मोर खबरे तक हिसार